आप देख रहे हिंदुस्तानी कपल रियक्शन तो हम आ गए आप लोगों के लिए एक निव वीडियो लेकर इस वीडियो का टाइटल है हिंदु धर्म के ग्रंथों में इसा गलत क्यो लिखा गया है अनि रुद्धाचारी जी वर्स डॉक्टर जाकिर नायक तो देखते हैं इस वीडियो में क्या बताएगा है आप लोग भी इस वीडियो को लास तक जरू देखना एक हिंदु भाई है जो पंडि जी से बहुत जा करना गाई शापनों सेर मीकरते हो वाटसब ग्रोब इंस्टाग्राम ग्रोब में और वालते फेस्बुक में अपनों हमारे वीडियो को सेर किया तरो ज्यादा ज्यादा तो इस्टा चरते बिना किसी टाइम बेस के जी ने छोड़ दिये हैं सब के सब नहीं उसमें सम्रीद किये हैं जैसे कि एक प्रसंग ये था कि जब सीता जी को जब लंका से वापस लाया गया तो शायद सीता जी के मन में यह हुआ कि राम जी हमसे बहुत प्यार करते हैं इसलिए हमको मलकि उन्होंने बचा करके सकुसल मंगल वापस लाए ऐसा उनको सा लगा या सा लगा हो या ना लगा हो लेकिन स्वियाम चंजी ने पहले ही ये बात क्लिया कर दी कि आप पर पराय पुरुष के घर रहके आई हो आपका त हुबहुत शब्द लिखे हुए हैं कहां लिखे हैं वालमी की रामयान में नहीं लिखे हैं नहीं सर लिखे हुए हैं मैं आपको वह शलोग परके चुना सकता हूँ और उसका जो अर्थ है गीता प्रेस गोरकपुर का है सुनो जो आप गीता प्रेस गोरकपुर की बात कर र आप लोग सुनते हैं मोवाइल में हम लोग सास्त्रों में लिखा हुआ है मिठलेश नंदिनी तुम्हारी वह महाभारत का चैप्टर वह बाल में की रामान का नहीं है है ना आप गलत कह रहे हैं वह प्रसंग मैंने सुना है वह मेरे संग्यान में है ठीक है आप बात कर सकते हैं अब मैं आपको बताओं यदी राम जी कहेंगे कि तुम मेरे लिए भोग गया नहीं हो तो फिर लवकुष कैसे पैदा हुए है उत्तर दो आपको तो लवकुष तो लॉकुष तो जब सीताजिया जी पजी चाया रती तब वहां पे गरुए है तो संतान तो लवकुष राम जी की ही है पूत्र तो राम जी के ही है प्यरों क्या कहुं रहे कि बहुए नहीं हो मैं तुमारा परना हम करूँँ आपके हिसाब से 3ग को मिलगी की सबसे ज्यादा पड़ी जाने वाली किताब हिंदु मख़ब में भगवत गीता में लिखा है अध्या नमबर एक में चैप्ट नमबर वन वर्स नमबर 43-46 में जब अर्जुन कहते है श्री कृषिन से भगवत गीता एक मशोरा है श्री कृषिन जो अर्जुन को दे रहे है मैदान ज जंग में तो भगवत गीता में लिखा है अध्या एक में वर्स नमबर 43-46 में अर्जुन मैदान जंग में अपने हत्यार को जमीन पर रख देते हैं और श्री कृषिन से कहते हैं मैं निहत्ता मरना पसंद करूंगा बनिजबत मेरे रिष्टेदार से लड़ू लड़ाय थी पांड़ों और कवराओं के बीच जो रिष्टेदार थे जो कजन से तो श्री कृषिन कहते हैं चंद श्लोका के बाद चैप नमबर 2 अध्या 2 वर्स नमबर 2 और 3 में श्री कृषिन कहते हैं अर्जुन से आपको ऐसे नापाक ख्याल दिमाग में कैसे आए हाओ कम सच इंप यह थोट्स हैफ कम इन यह माइंड यह नापाक ख्याल आपके दिमाग में कैसे आए हाओ कम यह विकम सो इंपोर्टेंट आप नपुन सक कैसे बन गए कौन कह रहा है श्री कृषिन कह रहे है अर्जुन से और भगवत गीता चाप्ट नमबर 2 अध्या 2 वर्स नमबर 31 तो 33 म श्री कृषिन कहते है अर्जुन से के शत्रिया का धर्म है लड़ना भागयवाने वो शत्रिया जिसको मौका मिलता है लड़ने के लिए अगर मैं इन श्लोका और मंत्रा का हवाला दे के यह कहूं कि भगवत गीता में आपके भगवान कह रहे है कि अपने रिष्टेदार का कतल करो तो यह शैतानी हरकत होंगी पसमंदर पढ़ेंगे तो पता लगता है श्री कृषिन कहरे अर्जुन से के बातिल के खिलाफ आपको लड़ना चाहिए चाहे वो आपके रिष्टेदार हो अगर आप हक पे है बातिल के खिलाफ लड़ना चाहिए यह पसमंदर है आउट आफ कंटेक्स है कंटेक्स में कहे रहे है कि बातिल के खिलाफ लड़ो औरे कुरान में भी कहा गया है सुरा निसा में सुरा नमबर 4 आयत 935 में या यू लदीन आमनू एंग मुमिनों स्टैंड़ फॉर जस्टिस एस बिटनेस तो अल्ला सुभाना उताला हक के लिए खड़े रो शादत दो अल्ला के लिए चाहे वो आपके खिलाफ हो चाहे आपके रिष्टदार के खिलाफ हो चाहे आपके वालिद या वालदा के खिलाफ हो चाहे अमीर या गरिब अल्ला सुभाना उताला हक के साथ है एक है कि सनातन क्या है सिर्फ सनातन क्या है मैं यही जानना चाहता जिसके कारण मैं आपके द्वार पर और यहां इजला से महफिल में मैं आपके सामने कोस्चन रखा हूँ भाई साब ने पूछा है कि सनातन की मानी क्या है पूरा सनातन धर्म सनातन मतलब एक ही खुदा में मानना सनातर धर्म जैसे मैंने कल भी कहा स्वामी द्यानल सरस्वती ने शुरू किया था और सनातन धर्म मतलब वो कहते है कि अगर आपको जानना है कि इशुर क्या है और धर्म क्या है तो सबसी उची किताब वेद के उपर अमल करना चाहिए तो इनने वेद की तेकी करने के बाद ये थाबित किया कि इश्वर का डेफिनिशन क्या है वेद और उपनिशत के जरिये और जैसे मैंने कल भी का और परसू भी का कि जब आप पढ़ते हैं छंदों गया उपनिशत चाप्टर नमबर छे, सेक्शन नमबर दो श्लोक नमबर एक, एककम एविदित्यम खुदा एक ही है, भगवान एक है, दूसरा नहीं है लिका है स्विता सेतर उपनिशत में चाप्टर नमबर छे, श्लोक नमबर नौ ना चाप्सिय कसिज, जनिता न जदिपा उस इश्वर, उस भगवान का कोई रब नहीं कोई वालदेन नहीं लिका है स्विता सेतर उपनिशत में चाप्टर नमबर चार, श्लोक नमबर उननीस ना तस्य पतिम अस्ती उस इश्वर की कोई प्रतिमा नहीं प्रतिमा एक संस्कृत लफज है जिसके मानिय अक्स पिच्चर, फोटोग्राफ पेंटिंग, आइडल स्कल्प्चर, स्टैच्यू उस इश्वर, उस भगवान की कोई प्रतिमा नहीं, कोई अक्स नहीं कोई पिच्चर नहीं, कोई पेंटिंग नहीं कोई photograph नहीं, कोई statue नहीं, कोई idol नहीं यही चीज लिखा है यजूरवेद के अंदर चैप्टर नमबर 32, क्लोका नमबर 3 नातत से पतिम अस्ती, उस इश्वर, उस भगवान कोई प्रतीमा नहीं, कोई अक्स नहीं, कोई picture नहीं, कोई painting नहीं, कोई statue नहीं, कोई portrait नहीं और जो भ्रहमा सूत्र हिंदुजम का एककम ब्रहम दियुत्या नास्ते नेना नास्ते किंचन भगवान एक ही है, दूसरा नहीं है, नहीं है, नहीं है, जरा भी नहीं है तो अगर आप यह जान ले कि भगवा नहीं कि उसका अक्स नहीं है और सिर्फ उसी की अबादत करना चाहिए यह में अबजेक्टिव है सनातन धर्म का तो आप समझ चुके सनातन धर्म क्या है भाई साब फिलाल कुछ बोलना चाहेंगे आप बोली भाई साब सनातन धर्म नहीं होता जो मानव जन्म में मानव रूप में इस धर्ती पे आता है वो सनातन होता है और सनातन का कोई धर्म नहीं होता भगवान एक होते हैं उसकी साखाएं होते जैसे एक ब्रिक्ष पे उसके टहनियां होती है उसके पत्ते होते हैं उनमें फल होते हैं उसी तरह धर्म में भी सनातन हर वेक्ती इस धर्ती पे जो भी जन्म लिया है वो सनातन है उसका उपर वाले को मानने वाला जो वेक्ती होता है उसकी साखाएं अलेक होते हैं बाइसाब बाइसाब जो भी आप बात करते हैं मैं जो बात करता हूँ हवाला देता हूँ वेद या जुरुवेद चैप्टर 32 श्लोक नमबर 3 कुछ भी बोलू मैं बोलू दो जमाजो 5 दो जमाजो 6 तो मुझे हवाला तो देना पड़ेंगा ना आप जो बोलने कुछ कुछ मैं जो बात कर हवाला दे के एकदम ब्रीफ में कह रहा हूँ आप जो बोल रहे हैं मैं यह नहीं जानना चाहता हूँ आप क्या मानते हैं इसलिए मैंने कहा कि धर्म को जानने के लिए धर्म के मानने वालों को मत देखो धर्म के शास्त्रों को देखो तो मैं यह सुनने के ल लगों यां लाको लोग है पांच से दस लाक का मजमा है कि वो क्या कहना चाहता है तो फाइदा क्या है आप समझ रहे ना तो जो भी आप जवाब देते हैं अगर आप कहते तो आप हमाला भी दो आप हमाला दो भगवत गीता बहुत इंट्रस्टिंग वीडियो था रही हो दी पहरे दो बात करें लिग्यंगा, तो पहले तो बड़ी की बोले कि ऐसा लिखाही ही नहीं है पंढता जितने बपत है कुछ पोरे मांड़े में यायाद तो पात है लग्रिदा है उसको एकास बेसे नकार दिया ला पैरनिता से वहिटत चीज़ान पर पूरे लावी छीजा कुछ कि बुखना पारे कर लृट जो टिरों कि आप लोग जो चुने में जा हो पलाद जो अपने चीजें कि पहलने हैं जो बहुत गलत पहमी है कि जो आज की यूथ जो मगाइले के वे लाख भी है जैसे कि हावाला दी ओक्र जाकी नाइक सर बताते हैं चीजों को आप अपनी धर्म की किताब बरणो आप खरां किके क्या है पंडे जी के बात में बात मेल मतलब और उसी को फॉलो कर अनक्षा को यही पर एक तरफ जिया वहादा रप्लाय था डॉक्टर जाकिर नाईक सर्क तो पांडे जी का तो पूरी तरही के सांध करवादी यह सामिना ले बंदे की बात सुने रही जो भी सवाल था उसको पूरा क्लियर करना था पूरा डिवेट करना था उसके बारे में पूरी चीज़े पतानी थी जैसे कि डॉक्टर जाकिर नायकसर ने बोला हवाला दिया कि जो हिंदु धरम के उसका भी हवाला दिया लेकिन भी मुस्लमानों को बोलते हैं कि तुम्हारी बुक में लिखा है और कि जो ह्म वागोश पंडित अपने दिल की बात और अपना भड़ाज वो लिका है वो चीज बता हिए तो बहुत सही बात बोल एक आप क्या बोलते हो उसे नहीं और जो जरूरी नहीं है अपकी दो किताबे वो सबसे वह सबसे ज़ादा ज़रूरी है तो वही डॉक्टर जाके नायक सर्व ने डेक वहां पर क्लियर कि वह आपका मान रहे है आपके धर्म गर्णत क्या बोलते हैं वह अगर आप कुछ रिफरेंस के साथ बताऊगे तो उससे मानेगे कोई भी इंसान उसी को फॉलो करेगा जो उसका धर्म कहता है तो खुद किसे हर किसी इंसान को पढ़ना चाहिए अपनी किताबों को देखना चाहिए और लड़का आया था उसने मतलब कुछ पढ़ा और फिर उसके बाद आके क्वेश्चिन किया बहुत अच्छी चीज लगी में आप लोगों को किसका रिप्लाइ बैस लगा चाहिए और अगर आप इस वीडियो पे नहीं होगे तो इस वीडियो को लाइक कर देना है चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नौटिफिकेशन और पर सब्सक्राइब कर देने एक तुडियो में तो तक लिए बाए लवी ग